गाइस मेरे पास है वन प्लस की तरफ से brand new smartphone OnePlus Nord CE 2, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। आज इस वीडियो में BGMI game review करने वाला हूँ। तो BGMI game smartphone के अंदर कितना अच्छे तरीके से चलता है वो देखने वाला हूँ। स्मार्टफोन के अंदर टेम्परेचर देखने के लिए डिफॉल्ट सेटिंग मिलता है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए 28 डिग्री सेल्सियस है। उसी के साथ बैटरी परसेंटेज कितना है आप यहाँ पर देख लीजिए। तो दो तीन मैच खेलने के बाद यहाँ पर हीटिंग इशू भी टेस्ट करने वाला हूँ। तो चलिए इसका स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 900 चिपसेट के साथ, उसी के साथ six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट मेरे पास है, L P D D R four X RAM के साथ आता है। और यहाँ पर स्क्रीन रिफ्रेश रेट आप यहाँ पर देख लीजिए 90 हर्ट्ज को मैंने ऑन करके खेल रहा हूँ, आप यहाँ पर देख लीजिए। तो चलिए गेम स्टार्ट करने से पहले गेमिंग का ग्राफिक सेटिंग मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आते सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर ग्राफिक की तरफ आते तो यहाँ पर आप स्मूथ एंड एक्सट्रीम करके खेल पाओगे। यहाँ पर आप देख लीजिए बहुत ही अच्छी बात है। उसी के साथ बैलेंस एंड अल्ट्रा करके खेल पाओगे, एच डी एंड अल्ट्रा करके खेल पाओगे और एच डी आर आप अल्ट्रा करके खेल पाओगे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा सेटिंग मिल जाएगा। तो इस प्राइस रेंज में जो स्मार्टफोन है गेमिंग स्मार्टफोन होने वाला है, हम लोग ज़्यादा पीस को निकलने वाला है। तो यहाँ पर स्मूथ एंड एक्सट्रीम सेटिंग है, यहाँ पर मैं खेलने वाला हूँ। तो चलिए इस सेटिंग में स्मार्टफोन में कैसे परफॉर्मेंस मिलता है तो चलिए देख लेते हैं। तो चलिए थोड़े गेम खेल के देख लेते हैं स्मार्टफोन में हीटिंग इशू या कुछ भी लैग वगैरह आता है कि नहीं। तो गेम जो है वो स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर स्मूथनेस बहुत ही अच्छा मिल रहा है। अगर मैं बात करूँ साउंड क्वालिटी के बारे में, साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा मिलता है। सिंगल स्पीकर है लेकिन जो साउंड क्वालिटी आप यहाँ पर सुन सकते हो बहुत ही ज़बरदस्त है, कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं है।
Cover me!
तो चलिए थोड़े गेम खेल के देख लेते हैं।
First point for the red team! Marked a location. Target down! No mercy! Expired! Dead! Killing spree for the red team! The red team!
तो गाइस यहाँ पर जो परफॉर्मेंस मिल रहा है बहुत ही बढ़िया है, कुछ भी दिक्कत नहीं है और स्मूथनेस यहाँ पर बहुत ही अच्छा मिलता है। 90 हर्ट्ज को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है।
Enemy! Kill!
तो गाइस पहला मैच जो है वो खत्म हो चुका है। अगर मैं बात करूँ पहला मैच के एक्सपीरियंस के बारे में, यहाँ पर जो परफॉर्मेंस मिल रहा है इस ग्राफिक सेटिंग में बहुत ही स्मूथ है, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं है। अगर मैं बात करूँ हीटिंग के बारे में तो स्मार्टफोन थोड़ा सा हीट हुआ है, आप यहाँ पर देख लीजिए 33 डिग्री सेल्सियस यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो चलिए और एक मैच खेल के देख लेते हैं। तो इस बार हम लोग ग्राफिक को चेंज करने वाले हो, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर तरह तरह का ग्राफिक मिलता है, तो हर ग्राफिक सेटिंग में गेम खेलना तो बनता है। तो यहाँ पर बैलेंस एंड हम लोग यहाँ पर अल्ट्रा करके खेलेंगे। तो बैलेंस एंड अल्ट्रा सेटिंग में गेम परफॉर्मेंस कैसे मिलता है स्मार्टफोन के अंदर, तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जो ग्राफिक है ज़बरदस्त दिखाई दे रहा है और थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप दिखाई दे रहा है मुझे।
And play responsibly. I need a weapon.
पिंग जो है मेरा ठीक है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप दिखाई दे रहा है।
Expired! Kill! Target down!
इस ग्राफिक सेटिंग में थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप दिखाई दे रहा है, क्योंकि थोड़ा सा दिक्कत आने वाला है।
Dead! Enemy down! Clear!
Dead! Target! Dead! Reloading! Enemy!
तो सेकेंड मैच जो है वो ख़त्म हो चुका है। अगर मैं बात करूँ सेकेंड मैच की परफॉर्मेंस के बारे में, मैंने थर्टीन किल किया। तो सेकेंड मैच में जो है थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप दिखाई देगा। अगर आप प्रो प्लेयर हो तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। अगर यहाँ पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहता तो, तो इस ग्राफिक सेटिंग में आप बहुत ही आसानी से खेल सकते थे। तो चलिए इस ग्राफिक सेटिंग में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करके देखते हैं क्या लैग वगैरह होता है कि नहीं। तो चलिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग आते हैं सीधा स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करते हैं।
Play in moderation.
तो गेम जो है वो स्टार्ट हो चुका है और ग्राफिक अच्छा है, कुछ भी दिक्कत वगैरह नहीं है।
Take frequent breaks.
तो चलिए देख लेते हैं थोड़ा गेम खेल के।
Team match, let's go.
Watch out! Expired! Dead! Nice shot! Killing spree! Nice shot! Kill!
भाई मैं इतनी देर से खेल रहा हूँ, कुछ भी तो दिक्कत नहीं मिल रहा है और परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है।
Dead! Nice shot! Enemy down! Kill! No mercy! Dead! Kill! Nice shot!
तो गाइस थर्ड जो मैच है वो भी ख़त्म हो चुका है और इस बार मैंने किल किया सिक्सटीन, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग में कुछ भी दिक्कत नहीं है, बहुत ही अच्छा सा परफॉर्मेंस मिल रहा है, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन होने वाला है सचमुच अच्छा गेमिंग वाला स्मार्टफोन ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ में। तो चलिए इस बार इस स्मार्टफोन का जो हाई ग्राफिक सेटिंग है, क्योंकि एच डी आर सेटिंग में हम लोग गेम को प्ले करने वाला। तो चलिए एच डी आर सेटिंग में कितना अच्छा खासा परफॉर्मेंस मिलता है स्मार्टफोन के अंदर, तो चेक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो है इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। तो यहाँ पर सेटिंग और यहाँ पर ग्राफिक की तरफ आते तो यहाँ पर H D R and ultra setting में हम लोग खेलेंगे, क्योंकि स्मार्टफोन का जो ग्राफिक सेटिंग है हाई ग्राफिक सेटिंग उसमें गेम प्ले करने वाला हूँ। तो गेम जो है स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हो ग्राफिक कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप देखो यार स्मार्टफोन का जो हाई सेटिंग है वहाँ पर जो ग्राफिक दिखाई दे रहा है बहुत ही अच्छा है। तो चलिए इस सेटिंग में गेम प्ले करके देख लेते हैं कितना अच्छा परफॉर्मेंस मिलता है। तो यहाँ पर फ्रेम ड्रॉप में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है।
First point for the red team! Kill! Kill! Enemy! Clear! Dead! Loading! Clear! Nice shot! Nice shot! Nice shot! Expired! Dead!
भाई मैं इतने देर से खेल रहा हूँ, मुझे एक भी फ्रेम ड्रॉप या लैग ऐसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि स्मार्टफोन की अगर आप हाई ग्राफिक सेटिंग में खेलोगे तो कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है। तो यहाँ पर एक स्नाइपर मुझे बहुत देर से परेशान कर रहा है, तो चलिए इसको
Be careful, you're losing the game.
The red team is about to win!
मज़ा चखाते। छुप कर बैठा है।
Target down!
भाई हम भी छोटा मोटा साइंटिस्ट है,
Dead!
तो पंगा तो मुझसे नहीं लेना है भाई, क्योंकि मैं ठोक के बात करता हूँ।
Blue team victory.
तो ऐसे भी इस ग्राफिक सेटिंग में जो ये जो स्मार्टफोन है बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस किया है और एम भी तुम्हारा भाई बन चुका है। तो मैं इतने देर से खेल रहा हूँ तो यहाँ पर हीटिंग का इशू मैं आपको दिखा देता हूँ। हीटिंग जो है वो ना के बराबर है, 37% जो हीटिंग आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख लीजिए। और बैटरी बहुत ही कम ड्रेन हुआ है। तो इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। OnePlus NORD CE 2 ये जो स्मार्टफोन है BGMI game के लिए कैसा रहने वाला है। ये जो स्मार्टफोन है 24,000 रुपीज़ में आता है और 24,000 रुपीज़ के अंदर बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो ग्राफिक सेटिंग है यहाँ पर तरह तरह मिल जाएगा। यहाँ पर आप HDR में गेम खेल पाओगे विथ अल्ट्रा सेटिंग में, उसी के साथ 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, हीटिंग का इशू नहीं है। तो मैं कहने वाला हूँ स्मार्टफोन के अंदर आप BGMI game बहुत ही आसानी से खेल पाओगे, लैग, हैंग या ओवर हीटिंग का इशू वगैरह नहीं देखने को मिलेगा। तो ये तो था गेमिंग रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.